हेलो वीवर्ज मैं आपके लेके हैं समसेंग गलेक्सी A20 अभी इसका अन्बोक्सिंग करते हैं मेरा नम शहदाद है और आप देख रहे हैं दी शॉपिंग चले इस वीडियो का आप बढ़ाते हैं सब्सक्राइब कीजिए दी शॉपिंग को और क्लिक कीजिए बेल आइकॉन पर ताकि आप देख सको मुबाइल फोन की अन्बोक्सिंग और रिव्यू सबसे पहले दोस्तों यह समसेंग गलेक्सी A20 का गलोबल वेरियंट वाला बॉक्स है इसका प्रोड़क्ट कोड है SMA205F यह डियूल सिम और सिंगल सिम दो वेरियंट में लाँच किया गया है डियूल सिम वाले मॉडल का प्रोड़क्ट कोड है SM205F-DS इसकी सैसिस में मिलता है आपको टू अमपेर का फास्ट चारजिंग वाला डाप्टर यूएसबी डेटेकेबल सी टैप रिवर्सिबल कनेक्टर वाली 3.5 मिलिमेटर और जेक वाली हैंट फ्री यह फून एक वेरियंट में बनाए गया है 3GB RAM और 32GB इंटरनल मेमरी के साथ पाकिस्तानी प्राइस ऑफिशल वरंटी वाले की 30,000 रुप्या है मार्केटर में डिसकाउंट के साथ 28,000 रुप्य तक मिल जाता है ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है जहां पर ज्यादा डिसकाउंट आपको मिल सकता है 920 में ये PTS अप्रूवड वाला अवेलिबल है पाकिस्तान में 26,000 रुप्यज में पाकिस्तान में इसकी डिसेल वैलियो बहुत ही अच्छी है अगर एक महीना यूज करने के बाद सेल करते हैं आप तो 4,000 से ज्यादा लॉस नहीं होगा और अगर 6 मन्थ यूज कर लेते हैं तो तब भी 8,000 पे से ज्यादा लॉस नहीं करेगा ये फोन इंडिया में इस फोन की प्राइस ओफिशली जो है 12,500 रुप्या है यह black color है इसका इसके लभा दो और भी color available है blue और red इसकी back fiber plastic की बनाई गई है glossy shiny वाली लूख है इसकी यह glass के material से नहीं बनाई गई लेकिन glass की look आती है इसके अंदर colorful 3D glass יसक बाइक है इसकी stone जैसे मजबूत look है इसलिए scratch कम लगते है इसकी back पे anti-fingerprint है यह back इसकी बैक पे डियो रियर कैमरा है 13 Megapixel का 1.9 अपर्चर के साथ अल्टरा वाइड कैमरा है और दूसरा 5 Megapixel का 2.2 अपर्चर के साथ ये भी अल्टरा वाइड कैमरा है कैमरे के फीचर्स में आपको मिलता है नॉर्म फोटोग्राफी जूम इन एंड आउट कर सकते है 4X तक ये जूम जूम करता है कैमरे के फुल व्यू डिस्प्ले ले सकते है लाइफ फोकस है फेस डिट्रेक्शन है प्रो महिशनल मोड है पनुरामा और वीडियो बना सकते है इसका फ्रेम ऐलुमिनियम का बनाएगए है फ्रेम के उपर 3D कलर कोटे की गई है कम स्क्रेच लगते हैं इस पर ग्रे कलर का फ्रेम है बॉटम पर फोन की फ्रेम के 3.5 मिलिमेटर का होल है हैंड फी लगाने के लिए इसके साथ चार्जिंग स्लॉट है सी टाइब रिवर्सिबल इसके साथ माइक है और साथ रिंगर है फोन की लेफ्ट साइड पे फ्रेम के उपर सिम स्लॉट है अपर साइड पे फोन की डेडिकेटर माइक है फोन की राइट साइड पे पावर बटन है और वालिम अप अप अड़ डाउन कीज है इसकी body की जो dimensions है height है 158.4 mm इसकी जो weight है 74.7 mm है और इसकी जो मुटाई है 7.8 mm इसका जो weight है 169 gram है front पे full edge to edge display है full glass है 6.4 inches का infinity V display है इसका phone का display edge to edge है bezel-less है FHD plus resolution है और super emulator screen है screen to body ratio है 85% है IPS LCD capacitive touchscreen है 16 million colors के साथ display का resolution है 720 by 1560 pixels का है 268 pixel density है display always on का feature इसमें नहीं है notification LED light भी इसके अंदर नहीं है display के अंदर super emulator display है इसका protection के लिए corning gorilla glass की protection नहीं मिलती इसमें water या dust proof नहीं है ये screen recording कर सकते हैं आप इसमें आपको मिलता है 8 megapixel का front selfie camera जिसका पर्चे 2.0 है front camera के features में normal selfie video mode और live focus है background blur कर सकते हैं selfie का ये phone dual sim sport करता है दोनों sim nano लगा सकते हैं 4G LTE sport है दोनों sim के अंदर dual board भी sport करता है 5G ये sport नहीं करता memory card के लिए dedicated space है 500 बरजबी तक micro SD memory card लगा सकते हैं इसकी charging के बात करे तो पंदरा वाड का fast charging sport है इसके अंदर 4000 mh की long non removable battery है इसकी USB only को sport करता है 1000 GB तक USB लगा सकते हैं charging connected C type है reversible 10 minute में 10% ये phone charge हो जाता है galaxy 820 में high tech biometric authentication है rear mounted fingerprint scanner है face recognition के तोर पे convenient mobile security भी है dual application भी चला सकते हैं जैसे clone app कहते हैं application को local लगा सकते हैं secure folder भी इसके अंदर मवजूद है sensors में आपको मिलता है accelerometer fingerprint sensor gyroscope geomagnetic sensor hall sensor problematic sensor connectivity में Bluetooth Wi-Fi GPS GLONASS BDS hotspot radio vera इसमें operating system android 9.0 5 built-in install किया गया है इसमें mobile processor 7 series का exynos 7884 लगाया गया है octa core CPU है इसका जिसकी speed up to 1.6 ग्राफिस्क परफॉर्मेंस की बात करें तो Mali G71 MP2 GPU बेस करता है यह प्राफिस्क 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